अबे गधे नट्टू अनपर कहीं का इधरा इधरा दिन भर तु नंदू और गेंडे के साथ खेलता रहता है पढ़ाई वड़ाई से तेरा कोई लेना देना नहीं है आज में तेरी क्लास लूँगा चल इधरा आज देखता हूं इसकूल में जाकर तु कौन सी पढ़ाई फटा-फट फटा फट में आज मैंने में उत्तर फटा फट देने को बोला था ये नहीं बोला था कि जो पूछना उसका आंसर फटा इन्ट्ट वां पका पड़ा है आज तो पनिपा चल जादा पानी पीने से क्या होता है ऋभरता है इस सब्सक्राइब पानी पीने से इस नटू का इतरा मुण्डी मुड़ी नीचे खर चारीahan जादा पानी पीने से खूझ साफ होता है त्वचा चमकता है पाचन क्रिया सही रहती है मारते क्यों पापा आप मुझे हाँ खुन साप होता है बास खुन साप होता है चल अगला सवाल बता पंदरा अगस्त को हमें क्या मिला था अरे क्या पापा तुम भी अपने बच्चे नट्टू से क्या के सवाल करते रहते आपका नट्टू बहुत ब्रिलियंट है मालू मैं 15 अगस्त को हमेर खाने के लिए सेव और लड्डू मिलते थे अरे यार ये स्कूल में जाकर क्या पढ़ता है पीचर लोग क्या पढ़ाते हैं समझ नहीं आ रहा है अब ये गधे तुझे सिर्थ सेव और लड्डू याद है पखले 15 अगस्त को हमारे देश को आजादी मिली थी आजादी मिली थी जो मैं बोल देता हूँ उसको रिपिट करता है ये चल अगला सवाल कौनसा ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता कौनसा ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता बता अरे क्या पापा अपने नट्टू से कैसा सिंपल सिंपल धवाल कर रहे पापा यह वेरी सिंपल अरे मरा हुआ पक्षी है ना कभी नहीं उड़ सकता अरे मरा हुआ पक्षी की अहलाद कभी-कभी तो लगता है यह छड़ी अपने मुँपे मारू कि मैंने किसको पैदा किया पागल कहीं क्या सुन इसका जवाब है कि एमू पक्षी उड़ नहीं सकता अच्छा अच्छा गेमू पक्षी अगेमू पक्षी गेमू पक्षी अरे गेमू नहीं बेप पगले एमू पक्षी एमू पक्षी असी अवलाद पैदा कर दिया मैंने तो दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें